आज के पाठ का शीर्षक है Muktibodh Ke Kavya Ke Pramukha Sarokaar. इस पाठ के अध्ययन के उपरांत आप मुक्तिबोध की कविताओं से परिचित हो सकेंगे, मुक्तिबोध के काव्य विवेक से परिचित हो सकेंगे, मुक्तिबोध के सामाजिक सरोकारों से अवगत हो सकेंगे, मुक्तिबोध की काव्य प्रवृत्तियों से परिचित हो सकेंगे, मुक्तिबोध की भाषा और शैली से अवगत हो सकेंगे। लगभग प्रयोगवाद के साथ ही सामने आकर साठोत्तर Hindi काव्य आंदोलन तक लगातार साहित्य से जुड़े रहने वाले कवि, समीक्षक, कथाकार मुक्तिबोध आधुनिक काव्यधारा के सर्वाधिक चर्चित, महत्वपूर्ण और विवादास्पद रचनाकार रहे हैं। अपनी निजी जिंदगी में निरंतर संघर्षरत मुक्तिबोध की कविताओं में भी जीवन की भयावहता और संघर्ष सर्वत्र भरा पड़ा है। तार सप्तक में संकलित मुक्तिबोध की कविताएँ तमाम प्रयोगों से भरी होने के साथ ही उनके विद्रोही व्यक्तित्व का भी साक्षात्कार कराती हैं। मुक्तिबोध के कवि व्यक्तित्व को रेखांकित करते हुए चंचल चौहान ने लिखा है, प्रगतिवादी दौर में जो धारा चौड़ी हुई थी वह शीत युद्ध की राजनीति की चपेट में काफ़ी क्षीण हो गई थी। यद्यपि तार सप्तक तक वह प्रगतिवादी ही थी, बाद में खासकर 1950 के बाद नई कविता और अकविता के आंदोलनों के अंधकार में प्रकाश की वह धारा क्षीण हो गई थी। अकेले मुक्तिबोध ही रचना स्तर पर लड़ाई लड़ रहे थे और 1965 में जैसे ही उनका काव्य प्रकाश में आया, प्रतिक्रियावादी काव्यांधकार की परतें फट गईं। उन्होंने छायावाद की सीमाएँ लांघ कर, प्रगतिवाद से मार्क्सवादी दर्शन लेकर और प्रयोगवाद के ज़रूरी हथियार संभाल कर एक स्वतंत्र कवि के रूप में वादों और पार्टियों से ऊपर उठकर निराला की खुली मानवतावादी विद्रोह की परंपरा को आगे बढ़ाया। मुक्तिबोध की रचनाओं का महत्व उनके जीवन काल में ठीक से नहीं आंका गया। उनके लेखन का दायरा बहुत बड़ा था। उनके लेखन का कम हिस्सा ही प्रकाशित हो पाया था उनके जीवन काल में। जब उनकी पहली पुस्तक छपी तब वे होश हवास खो चुके थे। उनकी रचनाओं का मूल्यांकन उनकी मृत्यु के बाद ही हो सका।
इस संदर्भ में प्रमोद वर्मा की टिप्पणी बहुत सटीक है। उन्होंने लिखा है कि जिन कवियों को कीर्ति सम्मान अपने जीवन काल में मिल जाता है, वे भाग्यवान और जिन्हें मरने के बाद मिलता है, वे अमर पद के अधिकारी होते हैं। अगर पंत और अज्ञेय पहली श्रेणी में आते हैं तो प्रसाद, निराला और मुक्तिबोध दूसरी में। इनमें भी मुक्तिबोध ऐसे कवि हैं जिन्हें अपने हिस्से की सारी कीर्ति मरने के बाद ही नसीब हुई। बहुत कुछ काफका और वाल्टर बेंजामिन की तरह। उनके कविता संग्रह हैं, चाँद का मुँह टेढ़ा है, जो 1965 में छपा था। भूरी भूरी खाक धूल 1980 में छपा था। उनकी डायरी है एक साहित्यिक की डायरी, जो उन्नीस में छपी थी। उनके निबंध हैं कामायनी एक पुनर्विचार, नई कविता का आत्मसंघर्ष, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र। उनका उपन्यास है विपात्र। उनकी कहानियाँ काठ का सपना, सतह से उठता आदमी एवं अन्य रचनाओं में भारत इतिहास और संस्कृति महत्वपूर्ण है। मुक्तिबोध रचनावली छह खंडों में प्रकाशित हुई थी। जीवन पर्यंत समस्याओं से जूझते रहने वाले मुक्तिबोध का कविता संसार बहुत ही विस्तृत है। उसमें जीवन के अनेक रंगों और रूपों का दर्शन होता है। उनकी कविताओं के बारे में डॉक्टर केदारनाथ सिंह ने लिखा है, मुक्तिबोध की सारी कविताएँ एक ही विराट काव्य के अलग अलग खंड हैं, जिनमें कुछ प्रतीक और कुछ चरित्र लौट लौट आते हैं। मुक्तिबोध एक ऐसे कवि हैं जिनकी कविताओं को उनके काल संदर्भ से अलग करके समझा ही नहीं जा सकता। वे गहरे अर्थ में एक कालबद्ध कवि हैं। यह कालबद्धता कोई सीमा नहीं है, बल्कि एक ऐसी विलक्षण ऊर्जा है जो अपने समय के प्रति गहरी रागात्मक संशक्ति से उपजती है। मुक्तिबोध की कविताएँ अपने समय के जीवित इतिहास को कविता में बदलने की चुनौती का सामना करने वाली कविताएँ हैं। कला की दृष्टि से यह एक मुश्किल काम है, क्योंकि इतिहास का, खास तौर से सद्यः घटित इतिहास का कच्चा माल इस काम में कवि की ज़्यादा दूर तक मदद नहीं करता। शायद कविता इसीलिए बहुत शुरू से स्मृत गर्भी भाषा का प्रयोग करती आई है। प्रचलित रूपक, परंपरागत प्रतीक, ऐतिहासिक चरित्र या आख्यान ऐसे ही स्मृतगर्भी उपकरण हैं।
मुक्तिबोध अपनी कविता में एक भाव या विचार को संप्रेषित करने के लिए एक पूरा दृश्यालेख प्रस्तुत करते हैं और इस प्रक्रिया के द्वारा भाव के स्तर पर एक अद्भुत पदार्थमयता का निर्माण करते हैं। Muktibodh Ke Kavya के कथ्य और शिल्प दोनों ही पक्षों की विशेषताओं को रेखांकित करते हुए शमशेर बहादुर सिंह ने लिखा है, मुक्तिबोध हमेशा एक विशाल कैनवास लेते हैं, जो समतल नहीं होता, जो सामाजिक जीवन के धर्म क्षेत्र और व्यक्ति चेतना की रंगभूमि को निरंतर जोड़ते हुए समय के कई काल क्षणों को प्रायः एक साथ आयामित करता है। लगता है इतिहास के संघर्ष एक षड्यंत्र का जाल सा फैलता सिमटता है और इस जाल में हम और आप अनजाने तौर से और अनिवार्यतः फंस गए हैं और निकलने का रास्ता खोज रहे हैं, मगर कहीं रास्ता नहीं है। और फिर भी पक्का विश्वास है कि रास्ता है। इनमें लय, सुर और ताल की बारीकियाँ न ढूंढो। ये लिपियों की भावुकता नहीं, इनमें विचार गुनगुनाते हैं, इनमें तस्वीरें बहुत ही जागे हुए होश की हैं। इनका अर्थ प्रेम का आलिंगन नहीं, पैमानों के इशारे नहीं, भीगती रातों करवटें लेती सुबहों की अंगड़ाइयाँ और कसमसाहटें नहीं, यहाँ देश विदेश के इमेजों के उलझाव नहीं, फरार नहीं, इनकलाब नहीं। इनका रोमान दर्दनाक है और आज का है, बिल्कुल आज का है और बहुत पुराना भी है। अगर कविता में ऐसी कोई गाथा उभर उभर उठे तो कितनी ही लंबी वह हो, अखरेगी नहीं। मुक्तिबोध की कविता अद्भुत संकेतों भरी जिज्ञासाओं से अस्थिर, कभी दूर से ही शोर मचाती, कभी कानों में चुपचाप राज की बातें कहती चलती है। मुक्तिबोध की विशेषता यह है कि वह कविता और विचार को भाववादी चिंतकों की भांति मनोजगत की उत्पत्ति न मानकर उसे वस्तुगत और भौतिक जगत की सच्चाइयों तथा श्रम की उपज मानते हैं, जो उनकी वैज्ञानिक समझ की देन है। अपनी कविता विचार आते हैं में उन्होंने इस बात को बहुत व्यवस्थित ढंग से व्यक्त किया है। वह कहते हैं, विचार आते हैं लिखते समय नहीं, बोझ ढोते वक्त पीठ पर, सिर पर उठाते समय भार, परिश्रम करते समय। चाँद उगता है, वह पानी में झलमलाने लगता है, हृदय के पानी में। विचार आते हैं लिखते समय नहीं, पत्थर ढोते वक्त, पीठ पर उठाते वक्त बोझ, सांप मारते समय पिछवाड़े, बच्चों की नेकर पचीटते वक्त। मुक्तिबोध ने अपने जीवन और रचना दोनों में सत्य का पक्ष लिया।
अंधकार और प्रकाश के प्रत्यक्ष महासमर में उन्होंने प्रकाश का साथ दिया। अपनी रचनाओं में उन्होंने एक तरफ़ काली ताकतों, सामंतों, महाजनों और रक्त पिपास पूंजीपतियों की कलई खोल कर रख दी तो दूसरी ओर मेहनत कश अवाम, मजदूरों, किसानों, निम्न मध्य वर्ग और निम्न वर्ग में व्याप्त गरीबी, शोषण और अमानवीय अत्याचारों के अंतहीन दर्द को भी उद्घाटित किया। उन्हें संघर्षोन्मुख किया और साथ ही अपने जैसे दूसरे रचनाकारों को भी वैसा करने के लिए प्रेरित किया। सत्य के गर्वीले अन्याय न सह में उन्होंने इस बात को इस तरह कहा है। सत्य के गर्वीले अन्याय न सह मित्र, संघर्ष करता हुआ तू जीवन का खींच चित्र। मिथ्या की हत्या कर बुद्धि के आत्मा के विष भरे तीरों से खींच चित्र मान का प्राणों के रुधिर की लकीरों से। तेरे जैसे पीड़ित की शोषित असंख्य जन कब से खड़े हैं मित्र तेरे इंतज़ार में। बाहों में भर ले तू, छाती में डुबो ले आज, उनके अपार प्यार भरे मन यूँ अपने को उबार ले। मुक्तिबोध की कविताएँ अपने सामाजिक यथार्थ का प्रामाणिक दस्तावेज़ हैं। उस विद्रूप और भयावह यथार्थ की अभिव्यक्ति उनकी अधिकांश कविताओं में देखी जा सकती है। एक भूतपूर्व विद्रोही का आत्मकथन शीर्षक कविता में व्यवस्था की विद्रूपता का चित्रण करते हुए उन्होंने लिखा है, नक्शीदार कलात्मक कमरे भी ढह पड़े, जहाँ एक जमाने में चूमे गए थे होठ। छाती जकड़ी गई थी आवेशालिंगन में, पुरानी भीतों की बास मिली हुई एक महक तुम्हारे चुंबन की ओर उस कहानी का अंगारी अंग स्पर्श। गया, मृत हुआ। हम एक ढहे हुए मकान के नीचे दबे पड़े हैं। हमने पहले कह रखा था, महल गिर जाएगा। खूबसूरत कमरों में कई बार हमारी आँखों के सामने हमारे विद्रोह के बावजूद बलात्कार किए गए नक्शीदार कक्षों में। भोले निर्व्याज नयन, हिरणी से मासूम चेहरे, निर्दोष तन बदन, दैत्यों की बाहों के शिकंजे में इतने अधिक इतने अधिक जकड़े गए कि जकड़े ही जाने के सिकुड़ते हुए घेरे में वे तन मन दबते, पिघलते हुए एक भाप बन गए। मुक्तिबोध को कठिन समय का कठिन कवि कहा गया है। उन्होंने सच को कठिन वैचारिक और भावात्मक संघर्ष में पाया और कविता में चरितार्थ किया। उनकी कविताओं पर श्रीकांत वर्मा की यह टिप्पणी विशेष महत्व की है।
मुक्तिबोध की सार्थकता इसमें है कि उन्होंने इतिहास के प्रश्नों को इतिहास के प्रश्न कहकर नहीं छोड़ दिया, बल्कि उन्हें कविता के प्रश्नों में बदल दिया। उन्होंने भ्रष्टाचार और शोषण का पर्दाफाश किया है। मुक्तिबोध यह देख रहे थे कि भ्रष्टाचार में आकंठ डूबे समाज में सही और ईमानदार व्यक्ति को हमेशा असफलता मिल रही है। यह असफलता इसलिए है कि इसे प्राप्त करने के जो तरीके हैं, वे ईमानदार आदमी को पसंद नहीं। मैं तुम लोगों से दूर हूँ। शीर्षक कविता में कवि ने तथाकथित सफल लोगों से अपने को अलगाते हुए अपनी असफलता का कारण इस प्रकार बताया है। मैं तुम लोगों से इतना दूर हूँ, तुम्हारी प्रेरणाओं से मेरी प्रेरणा इतनी भिन्न है कि जो तुम्हारे लिए विष है, मेरे लिए अन्न है। असफलता का धूल कचरा ओढ़े हूँ, इसलिए कि वह चक्करदार जीनों पर मिलती है, छल छद्म धन से। किंतु मैं सीधी सादी पटरी पटरी दौड़ा हूँ जीवन की। कहने दो उन्हें जो यह कहते हैं, शीर्षक कविता में मुक्तिबोध ने कहा है कि घुग्घू, सियार और कुत्ता बनकर बंदरों व रीछों के सामने नाचने से सफलता मिलती है। वह कहते हैं, सामाजिक महत्व की गिलौरियाँ खाते हुए, असत्य की कुर्सी पर आराम से बैठे हुए, मनुष्य की त्वचाओं का पहने हुए ओवरकोट, बंदरों व रीछों के सामने नई नई अदाओं से नाचकर झुठाई की तालियाँ देने से, लेने से सफलता के ताले खुलते हैं। स्वर्गीय आभा वाले जादुई चमक दिखाने वाले और बाहर से खूबसूरत दिखने वाले शोषक समाज का आभ्यंतर कितना कुरूप है, मुक्तिबोध ने इस पर भी अपनी निगाह डाली है। कर्म के फल पर नहीं, कर्म पर ही अधिकार सिखाने वाले वचन का आडंबर, पाउडर में सफ़ेद अथवा गुलाबी छिपे हुए बड़े बड़े चेचक के दाग मुझे दिखते हैं, सभ्यता के चेहरे पर मुझे याद आते हैं। मुक्तिबोध अपने समय की समस्याओं से भरे समाज में तमाम कटुतिक्त अनुभवों से गुजरते हुए और बार बार इन मुसीबतों में खुद भी घिरे रहने के बावजूद निराश नहीं है। वे यह मानते हैं कि ये सारी परिस्थितियाँ अवश्य बदलेंगी, इसलिए वह भविष्य के प्रति लगातार आशान्वित हैं। अपनी इस मानसिकता को व्यक्त करने के लिए मुक्तिबोध कभी कभी लंबी कविताओं का सहारा लेते हैं और इन लंबी कविताओं में नाटकीयता तथा फैंटेसी का प्रयोग करते हुए वे अपनी बात को कहने में सफल होते हैं।
यद्यपि इस प्रकार के रचना विधान की प्रक्रिया में मुक्तिबोध की कविताएँ कहीं कहीं अत्यधिक जटिल भी हो गई हैं, किंतु अपने सारे तनावों, उलझनों और असंतोष को जानने पर उस जटिलता का कारण समझ में आ जाता है और वे स्वाभाविक लगने लगती हैं। मुक्तिबोध शोषित जनता के साथ अपनी स्पष्ट पक्षधरता घोषित करते हैं और समाज के लिए बेचैन लगते हैं। यह बेचैनी चकमक की चिनगारियाँ में इस प्रकार व्यक्त होती है। मुझ पर क्षुब्ध बारूदी धुएँ की झार आती है, वो उन पर प्यार आता है कि जिनका तप्त मुख संवला रहा है धूम लहरों में, कि जो मानव भविष्य युद्ध में रत है जगत की स्याह सड़कों पर, कि मैं अपनी अधूरी दीर्घ कविता में सभी प्रश्नोत्तरी की दीर्घ प्रतिमाएँ गिराकर तोड़ देता हूँ हथौड़े से, कि वे सब प्रश्न कृत्रिम और उत्तर और भी छलमय। समस्या एक, मेरे सभ्य नगरों और ग्रामों में सभी मानव सुखी सुंदर व शोषण मुक्त कब होंगे? इस प्रकार मानव मात्र को सुखी, सुंदर और शोषण मुक्त बनाना मुक्तिबोध की कविता का प्रमुख सरोकार है। वह हर हाल में उम्मीद कायम रखते हैं। अपनी उद्दाम आशा और जिजीविषा को शब्द देते हुए वह लिखते हैं, मेरे साथ खंडहर में दबी हुई अन्य धुकधुकियों, सोचो तो कि स्पंद अब पीड़ा भरा उत्तरदायित्व भार हो चला। कोशिश करो जीने की, ज़मीन में गड़ कर भी। उनकी यह विद्रोही चेतना भूल गलती शीर्षक कविता में और भी स्पष्ट होकर सामने आती है। महसूस होता है कि वह बेनाम बेमालूम दर्रों के इलाके में सच्चाई के सुनहले तेज अक्सों के धुंधलके में मुहैया कर रहा लश्कर हमारी हार का बदला चुकाने आएगा। संकल्प धर्मा चेतना का रक्त प्लावित स्वर हमारे ही हृदय का गुप्त स्वर्णाक्षर प्रकट होकर विकट हो जाएगा। और फिर वे सारे गढ़ों मठों को तोड़ने का आह्वान करते हुए अपनी क्रांतिकारी चेतना का परिचय देते हुए अंधेरे में कविता में लिखते हैं, अब अभिव्यक्ति के सारे खतरे उठाने ही होंगे, तोड़ने होंगे ही मठ और गढ़ सब, पहुँचना होगा दुर्गम पहाड़ों के उस पार, तब कहीं देखने मिलेंगी हमको नीली झील की लहरीली थाएँ, जिनमें कि प्रतिपल कांपता रहता अरुण कमल एक। मुक्तिबोध ने अपनी कविता में भावों को व्यक्त करने के लिए अभिव्यक्ति की नई प्रणाली की तलाश की है।
उन्होंने कुछ कविताओं में फैंटेसी की शैली अपनाई है। कला के तीन क्षण की चर्चा के क्रम में उन्होंने फैंटेसी पर विस्तार से विचार किया है। अंधेरे में जो स्वप्न कथा है, वह फैंटेसी का ही एक रूप है। डॉक्टर नामवर सिंह ने लिखा है कि मुक्तिबोध की दृष्टि में कविता के अंतर्गत फैंटेसी के प्रयोग की सबसे बड़ी सुविधा यह है कि लेखक वास्तविकता के प्रदीर्घ चित्रण से बच जाता है। कहना न होगा कि स्वप्न शैली में कथा कहने के कारण अंधेरे में कविता में काफ़ी मितव्ययिता आ गई है तथा वर्णन के अनावश्यक विस्तार से अपने आप ही निजात मिल गई है। जबकि नंदकिशोर नवल का मानना है कि इस तरह फैंटेसी का इस्तेमाल इस कविता में किसी काव्य कौशल के रूप में नहीं हुआ है, बल्कि वह स्थितियाँ ऐसी थीं जिनसे यह मनोदशा उत्पन्न हो गई है। मुक्तिबोध की काव्य भाषा भी उनके अनुभव की भांति ही नवीनता लिए हुए है। उनकी भाषा प्रचलित भाषा नहीं है। वह अपनी भाषा का लगातार संस्कार करते चलते हैं। कभी कभी उनकी भाषा अपरिचित और भयावह शब्दों से भरी दिखाई पड़ती है, जो कथ्यगत भयावहता के कारण है। मुक्तिबोध पितृपक्ष से मराठी और मातृपक्ष से Hindi भाषी थे। इस भाषिक द्वंद्व के कारण उनका कविकर्म काफ़ी चुनौतीपूर्ण हो गया था। डॉक्टर बच्चन सिंह ने मुक्तिबोध की काव्य भाषा के बारे में दो बातें की हैं। एक, मुक्तिबोध की कविता जनवादी कविता है, लेकिन कविता की भाषा जनवादी नहीं है। यह जरूरी नहीं है कि जनवादी भाषा में लिखी गई कविता जनवादी ही हो। कवि अपनी भाषा की तलाश स्वयं करता है। दूसरी, मुक्तिबोध की भाषा में अजीब खुरदरापन है, जो अपना अनुकर्ता नहीं पैदा करता, पर मसृणता की रूमानियत से बचाता भी है। इसकी बहुत कुछ जिम्मेदारी उनकी अपनी मातृभाषा मराठी पर भी है, इसलिए इसे Hindi और मराठी का हाइब्रिड भी कहा जा सकता है। संभवतः ऐसी भाषा में जनक्रांति की कर्कशता को रूपायित करना संभव है। मुक्तिबोध की कविताओं में एक भूतपूर्व विद्रोही का आत्मकथन, दिमागी गुहांधकार का ओरांगुटांग, एक रग का राग, ओ काव्यात्मक फड़िधर, मालव निर्झर की झरझर, कंचन रेखा, चाँद का मुँह टेढ़ा है, मुझे पुकारती हुई पुकार, मेरे लोग जब प्रश्न चिन्ह बौखला उठे, चकमक की चिंगारियाँ, एक स्वप्न कथा, ब्रह्म राक्षस, अंधेरे में, भूल गलती इत्यादि काफ़ी महत्वपूर्ण कविताएं हैं।
हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि मुक्तिबोध की कविता एक जनपक्षधर कविता है, जिसमें आम आदमी, किसान, मजदूर, बेरोजगार और स्त्री व दलित समुदाय की पीड़ा को वाणी मिलती है। मुक्तिबोध अपने ढंग से अकेले और अनूठे कवि हैं, जिनका न तो कोई पूर्वज है और न कोई वारिस। मुक्तिबोध की अंतर्वस्तु और उनके विचारों का अनुकरण तो बहुतों ने किया, किंतु उनकी शैली का अनुकरण संभव नहीं है। उनकी कविता शोषण मुक्त समाज के पक्ष में खड़ी है।